हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका visual arts with Vinny में। दोस्त, जैसे कि आप लोग जानते हैं कि फोर्टीन्थ दिसंबर को फोर्टीन दिसंबर को आपका जो है visualart का पेपर होने वाला है NET JRF इस सेशन का, ठीक है। तो उसके लिए आप बिल्कुल तैयार रहें। अम, जो लास्ट टाइम प्रिपरेशन होती है उसके लिए मैं ज़रूर जल्दी, अ, MARATHON CLASS जो लाइव थी वो लेके आऊँगी। लेकिन उससे पहले अगर अभी भी अभी इस तक आपको, अ, हार्ड एंड फास्ट कुछ करना चाहते हैं तो playlist रखी है लास्ट समय की भी जो MARATHON CLASSES है आप लोग देखें, वो आपके लिए काफ़ी यूजफुल रहने वाली है, ठीक है। प्लस जो पेपर्स की playlist है, मैं बार-बार बोलती हूँ पेपर्स सारे सॉल्व कीजिए, लास्ट टाइम पे प्रीवियस ईयर पेपर्स को सॉल्व कीजिए, जिस तरह से मैंने सॉल्व कराया उस पर ज़रूर ध्यान दीजिएगा। और the very important one is the painting one. Painting की सीरीज नीचे लिंक मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जो पहली बार देख रहे हैं वो सारी देख लो, क्योंकि पेंटिंग से रिलेटेड सब तरह के क्वेश्चन आते हैं। ये जिनने पहले एग्जाम दे रखी है वो जान सकते हैं, और जिनने नहीं दिए उनको मैं बता दूं कि पेंटिंग्स को पढ़ना बहुत इंपॉर्टेंट है visualart के पेपर में, ठीक है। तो उसी की हम पेंटिंग की काफ़ी सीरीज दे चुके हैं और उसी की सीरीज में आगे ये सारे पेंटिंग्स हो चुके हैं, देख लीजिए ये सब painting art works in generally, ठीक है। अभी जो हम देखेंगे आज की पहली पेंटिंग देखते हैं। सबसे पहली पेंटिंग जो है फर्स्ट नंबर की, ये है ब्रूडिंग, ठीक है। ब्रूडिंग है, आपको साइज में पेंटिंग दिख रही होगी। ब्रूडिंग इज किसने बनाई है? रविंद्रनाथ टैगोर ने बनाई है। रविंद्रनाथ टैगोर जिनको, अ, नोबेल पुरस्कार मिला है, भारत के प्रथम नोबेल पुरस्कार, अ, विजेता रहे हैं और, उम, साहित्यकार रहे हैं, वो सब जानते हैं। लेकिन उन्होंने अपनी, अ, एज की, अ, मतलब और लास्ट एज में उन्होंने, अ, पेंटिंग बनाने का शौक किया और वो एक बहुत बढ़िया आर्टिस्ट माने जाते हैं, भारत के पहले आधुनिक कलाकार माने जाते हैं, मॉडर्न आर्टिस्ट माने जाते हैं, ठीक है। तो उन्होंने ये बनाया है, इंक और पेन इस तरह का काम उन्होंने ज़्यादा किया है, तो ये भी इंक में ही है। 1941 में ये बना था और आज National Gallery of Modern Art में इसका चित्र आप देख सकते हैं, ठीक है। अदर देन दैट ये स्वप्न के चित्रकार रहे हैं, अपनी कला को बच्चों की कला कहते थे कि मैं एक चाइल्ड आर्टिस्ट हूँ, मतलब चाइल्ड आर्ट है। और प्लस उनको ये था कि वे उनका जो, अ, पेंटिंग है वो ड्रीम्स या अति यथार्थवाद इनसे प्रभावी रहता है, ठीक है। तो it's just a brooding, Hindi में भी इसको ब्रूडिंग ही बोलते हैं, ठीक। नेक्स्ट पेंटिंग देखते हैं आज की, वो है हमारी हल्दी ग्राइंडर्स, जिसको कहते हैं हल्दी पीसते हुए, ठीक है। ये सारी पेंटिंग्स वही है जो नेट की एग्जाम में आ चुकी हैं, तो बहुत इंपॉर्टेंट होती है आर्ट की कोई भी एग्जाम के लिए, ठीक है। किसने बनाया है? ये अमृता शेरगिल ने बनाया है, ऑयल ऑन कैनवास है। अमृता शेरगिल ने mostly work oil on canvas किया है, तो इसको ध्यान में रखिएगा। 1940 में बनाया उन्होंने, ठीक है। अब अमृता शेरगिल के बारे में जानें तो भारत की पहली आधुनिक महिला कलाकार चित्रकार मानी जाती थी अमृता शेरगिल, ठीक है। इनका जन्म जो है हंगरी में हुआ है, जा-, ध्यान रखना, क्योंकि इनकी मदर जो है वो हंगेरियन थी और इनकी, अ, इनके फादर जो है वो सिख कम्युनिटी के थे, इसलिए उनका सरनेम शेरगिल है, ठीक है। और इन्होंने इन, इन शिमला में इनने स्टूडियो खोला, शिमला में ये रही भी सही।
और इंडिया की, और पेरिस में इनकी शिक्षा ग्रहण की इनने, है ना, ब्यूज आर्ट एकेडमी से। तो ये सब एग्जाम्स में जिस तरह के क्वेश्चन आते हैं तो मैं कोशिश कर रही हूँ कि आपको वो चीज़ क्लियर हो जाए, ठीक है। हल्दी ग्राइंडर्स इट्स कॉमन टॉपिक, वो आपको सामने दिख रहा है कि हल्दी पीसती हुई महिलाएं उन्होंने बनाई है, ठीक है। कौन है? अमृता शेरगिल। नेक्स्ट देखते हैं, थर्ड पेंटिंग जो है वो है हेड ऑफ शिवा या शिव का मस्तक, सिर्फ शिव का हेड है। किसने बनाया है? तो नंदलाल बोस ने बनाया है। नंदलाल बोस के बारे में बहुत सारी चीजें हैं जो हम वो कर सकते हैं, लेकिन सबसे इम्पोर्टेंट चीज जो है वो है वो नौ बंगाल स्कूल के प्रवर्तक हैं। नौ बंगाल स्कूल वो जब वॉश से हटके टेम्पेरा का इस्तेमाल इन्होंने किया था उसको नौ बंगाल स्कूल कहते हैं, ठीक है। ये जो है इनका एचिंग में बना गया है, 1948 में इनने क्रिएट किया था। नंदलाल बोस बंगाल स्कूल के ही एक बहुत इंपॉर्टेंट कलाकार माने जाते हैं। अवनींद्रनाथ टैगोर के मुख्य शिष्य रहे हैं। शांति निकेतन की बात करें तो वहाँ के फिर आगे फ्यूचर में प्रिंसिपल रह चुके, उनके अंडर काफ़ी स्टूडेंट्स काम करके बहुत श्रेष्ठ कलाकार बने हैं, ठीक है। तो ये इनके बारे में आ जाता है, ठीक है। आगे अगला चौथा वर्ग देखते हैं, मेड्स ऑफ ऑनर या मैनिनियास, ठीक है। ये किसका है? तो ये डिएगो वेलास्क्वेज का है। डिएगो वेलास्क्वेज, वेलास्क्वेज कौन? तो एक फेमस स्पेनिश पेंटर माने जाते हैं और किस समय के? बरोक समय के आसपास के, ठीक है। बरोक पीरियड के आसपास के ही सेवनटीन सेंचुरी का फेमस बरोक पीरियड जो है उसके कलाकार माने जाते हैं डिएगो वेलास्क्वेज, और स्पेन के हैं। ये बहुत अच्छे से ध्यान रखिएगा, ठीक है। ऑयल ऑन कैनवास है ये, 1656 में बना है। मिसेस डे पेडो मैड्रिड में है। लेस मेनियास ए मेड्स ऑफ ऑनर, ये वहाँ की एक रॉयल फैमिली का पेंटिंग बनाया था, मतलब लाइव पेंटिंग था, तो उससे रिलेटेड ये पेंटिंग है, ठीक। फिर नेक्स्ट आते हैं द लास्ट वन इस वीडियो का, वो है birds in space. Important sculpture है, एब्स्ट्रैक्ट मॉडर्न में है। किसने बनाया है? तो कॉन्स्टेंटाइन ब्रांसोसी ने बनाया है, वेरी इंपॉर्टेंट। इनका स्लीपिंग म्यूज लास्ट टाइम आया था, वो भी इंपॉर्टेंट है, और बर्ड्स इन स्पेस बनाया है, ठीक है। ये रोमानियन मूर्तिकार पेंटर हैं, ठीक है। और मॉडर्न आर्ट क्या है? मॉडर्न आर्ट के से रिलेटेड है। टाइम पीरियड अगर आप बात करें तो ये जो है मॉडर्न आर्ट से रिलेटेड है। इसको, इस बर्ड्स इन स्पेस की बात करें तो ये इन जनरली आज आप बोलोगे कि चिड़िया जैसा नहीं है, लेकिन ये चिड़िया के फ्लो में बनाया गया है। ये जो है उसका भाव को बनाया गया है, उसके पंख के एक फ्लो को बनाया गया है कि इसको देख के आपको चिड़िया की अनुभूति होती है। तो उस तरह का मूर्ति ये बनाई गई है। ये ओरिजिनल तो है, इनने मार्बल में बनाया था, लेकिन उसके बाद नौ ब्रॉन्ज के कास्ट करे थे। ये जो आपके सामने है ये ब्रॉन्ज का कास्ट है, और उस, और माना जाता है कि 30-40 कास्ट इन्होंने बर्ड्स इन स्पेस के बनाए थे, ठीक है। 1923 में बना था और बहुत महत्वपूर्ण स्कल्पचर है मॉडर्न आर्ट या आधुनिक कला का, ठीक है। तो आज की ये पांच पेंटिंग, अब मैं जल्दी जल्दी सीरीज दूंगी, आप लोग मुझे पता है कि एक्सपेक्ट करते हैं कि थोड़ा ज़्यादा दें, बट तो कम रहता है तो दिमाग में जल्दी बैठता है, इसलिए। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। आपकी एग्जाम की प्रिपरेशन कितनी कैसी हो गई है ये भी ज़रूर बताइएगा, ठीक है। Thank you so much, bye bye, all the best.